हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो हम लोग आज देखने जा रहे हैं आपका लक्ष्मीकांत की बुक है, पॉलिटी है, जिसमें आज parliamentary form of the government को देखने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग इससे शुरुआत करते हैं। <clears throat> तो आपका सब्जेक्ट हो गया यहाँ पे पॉलिटी का हो गया, और बुक हो गया आपका M.Lakshmikant, और जो चैप्टर हो गया बारह हो गया parliamentary form of government, okay. और यहाँ पे जो भी, जहाँ पे भी पॉलिटी आपका यूज होता है वहाँ पे इस का यूज होगा, चाहे आप यूपीएससी, स्टेट पीएससी या अदर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी जगह ये अप्लाई होगा। <clears throat> तो यह जो है सो आपको यूपीएससी हो गया, स्टेट पीएससी हो गया, या एसएससी हो गया, या कहीं और जगह भी। और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर पसंद आता है तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं कि what is the parliamentary form of the government. तो <clears throat> एक्चुअल में जो आपका Form of Government के पहले हम लोग बात करें यहाँ पे, तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो जो आपका Form of Government है, अगर हम लोग उसके बारे में बात करते हैं यहाँ पे, तो <clears throat> आपका हो गया यहाँ पे आपका Form of Government, ठीक है। तो गवर्नमेंट के फॉर्म की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो दो टाइप का है। एक आपका है यहाँ पे पार्लियामेंट्री फॉर्म और दूसरा है यहाँ पे presidential फॉर्म। जो पार्लियामेंट्री फॉर्म है यह जो है आपको डिवीजन ऑफ पावर पे काम करता है। यह डिवीजन ऑफ पावर पे काम करता है, और जो presidential है यह सेपरेशन ऑफ पावर पे काम करता है।
और यह आपको आज के डेट में <clears throat> यूएसए में आपको देखने को मिलता है और यह जो है सो आपको ब्रिटेन में। तो इसको हम लोग British model, British model of the government बोलते हैं या कैबिनेट मॉडल भी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये आपको एक्चुअल में फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दो तरीके से काम करता है। एक आपका सेपरेशन ऑफ पावर होता है, जिसमें जो है सो आपको लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी तीनों को सेपरेट कर दिया जाता है। यहाँ पे डिवीजन, पावर का डिवीजन रहता है। उसके बाद में यह ब्रिटेन से आया है तो इसलिए British model of the government हो गया। और यह यूएसए का अपना इनोवेशन है, इसलिए जो है सो आपको यहाँ पे यूएस का जो है सो अपना ये हो गया। अब हम लोग चलिए आपका <clears throat> जो, अ, किताब है हम लोग उसको देख रहे हैं कि उसमें क्या बोलता है, ठीक है। ये तो हमारा अपना जो भी था वो हम आपको बता दिए। <clears throat> चलिए हम लोग आगे इसमें देखते हैं। तो भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन या कहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यहाँ पे प्रोवाइड करता है पीआर मतलब parliamentary form, parliament form of government. तो भारतीय संविधान जो है जिस टाइप के गवर्नमेंट की बात करता है वह parliamentary form of the government हो गया। और इसके लिए <clears throat> एक तरह से कहा जाए तो आपका आर्टिकल जो है सो आपको यह सेंट्रल स्टेट दोनों जगह काम करता है। और इसमें आपको थोड़ा सा अगर बात किया जाए कि यह जो है सो कहाँ इसके बारे में चर्चा की गई है, तो आर्टिकल 74 एंड आर्टिकल 75 में, आर्टिकल 74 एंड 75 में इसके बारे में बात किया गया है, जो कि सेंटर से रिलेटेड है। यह जो है सो आपका सेंटर से रिलेटेड है। और अगर हम स्टेट्स की बात करते हैं, <clears throat> ओके, तो स्टेट वाले में आप देखिएगा तो स्टेट वाले में 163 एंड 164 आर्टिकल है। आर्टिकल 163 एंड 164 जो है सो इसके बारे में चर्चा करता है कि स्टेट में भी इसी टाइप का पावर रहेगा। ओके, अब यहाँ पे <clears throat> जो आपका, अ, दो चीज़ें हैं आपका लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव। ओके, तो जो लेजिस्लेटिव या एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं तो पब्लिक चुनती है इनको और इसमें से ये बन रहे हैं, चाहे presidential फॉर्म हो या पार्लियामेंट्री फॉर्म हो, स्पष्ट है कि यह जो है आपको चूज बाय पीपल, ओके। अब इसके बाद में इसमें से जो है सो कुछ लोग जो है, आप जैसे हम लोग यहाँ पे अगर हम पार्लियामेंट्री फॉर्म की बात करें तो आपका लेजिस्लेटिव से एग्जीक्यूटिव बन रहा है। जैसे आपका प्रधानमंत्री का चुनाव, आपको प्रधानमंत्री का चुनाव नहीं होता है, चुनाव किसका होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, उसी में से प्रधानमंत्री बनता है। लेकिन अब यहाँ पे आपका अगर हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म की बात करें तो अब यहाँ पे देखिएगा प्रेसिडेंशियल फॉर्म में क्या होता है, डायरेक्टली जो चुना जाता है वो राष्ट्रपति आपको प्रेसिडेंट चुना जाता है बाई जो है सो आपका पीपल। एक्चुअल में बाई पीपल नहीं रहता इसलिए क्योंकि यहाँ पे पहले इलेक्टर्स चुने जाते हैं फिर उनका वोट वोट काउंट होता है, वो अलग बात है। तो यहाँ पे जो आपका जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वह लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के रिलेशन कैसा है उस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे अगर हम प्रेसिडेंशियल फॉर्म की बात करते हैं तो यहाँ सेपरेशन ऑफ पावर है, मतलब जो है सो आपका लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव में आपको संबंध नहीं है, लेजिस्लेटिव अलग है और एग्जीक्यूटिव अलग है। लेकिन अगर आप पार्लियामेंट्री फॉर्म में आएंगे तो जो है सो इनके बीच में एक रिलेशन एस्टेब्लिश हो रहा है क्योंकि इसी में से ये बन रहे हैं। ओके, यहाँ पे ये क्लियर हो गया आपका। तो अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे हम लोग बात करें कि parliamentary form of the government को क्या कहा जाता है, अलग अलग नेम है, चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इसको हम लोग वेस्टमिंस्टर मॉडल भी बोलते हैं, वेस्टमिंस्टर मॉडल भी बोल देते हैं या कैबिनेट फॉर्म बोल देते हैं। तो ये अलग अलग जो है सो क्योंकि ये ब्रिटेन से आया है इसलिए हम लोग यहाँ पे जो है सो आपको वेस्टमिंस्टर मॉडल बोल देते हैं। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे यह है कि <clears throat> जो रेस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं, रेस्पॉन्सिबिलिटी में जो है आपका <clears throat> यह ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है। और ये रेस्पॉन्सिबल किसके प्रति रहता है? तो लेजिस्लेटिव के प्रति। लेजिस्लेटिव कहने का मतलब आपका लोकसभा के प्रति जो है सो ये ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल है। अगर कुछ करेगा तो लोकसभा के लोग इसको क्या करेंगे, हटा देंगे। किसको? अरे आपको <clears throat> parliamentary form of the government में, ठीक है। उसके बाद में लास्ट पॉइंट जो है सो यहाँ पे जो इसमें आपका पीएम है, प्राइमस इंटर पारेस का मतलब होता है फर्स्ट अमंग इक्वल। सब में इक्वल है लेकिन ये पहला है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ देखने जा रहे हैं आपका <clears throat> क्या चीज़, तो हम लोग देखने जा रहे हैं आपको, आ, फीचर्स ऑफ द आपको parliamentary form of the government. What is the basic features of the parliamentary form of the government. Basic features of the parliamentary form of the government. Parliamentary form of the government का फीचर्स क्या है? जो आपका parliamentary form of the government है उसका बेसिक फीचर्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो <clears throat> सबसे पहला है आपका nominal and real executive. Okay, nominal and the real executive में तो यहाँ पे नॉमिनल कौन है? प्रेसिडेंट हो गया, और यहाँ पे रियल कौन हो गया? प्राइम मिनिस्टर हो गया। ओके, तो there is a two executive, one is the nominal and second one is the real executive. Okay, so parliamentary form of government there is a two executive, one is the nominal, second one is the real. ठीक है, next one is that majority party rule. Majority party rule, majority party rule का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि आपको लेजिस्लेचर में जिसकी मेजोरिटी होगी वही जो है सो रूल करेगा।
जो आपका लेजिस्लेटिव में मेजर में होगा वही जो है सो रूल करेगा, जिसके पास में आपको बहुमत होगा पचास परसेंट से ज़्यादा। उसके बाद में कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी मतलब कि यहाँ पे आपको जो <clears throat> आपका कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर है यह या तो स्विम करेगा या सिंक करेगा। जैसे ही आपका यहाँ पे बहुमत जाएगा या कहिए कि आपका पीएम ख़त्म होता है तो यह जो है सो ऑटोमेटिकली एंड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसको बनाने के लिए पीएम ही रिस्पॉन्सिबल था, वही ख़त्म तो मामला ख़त्म हो गया, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान समझ रखिएगा। उसके बाद में आपको <clears throat> नेक्स्ट आपका है पॉलिटिकल होमोजेनिटी। तो जो आपका यहाँ पे पॉलिटिकल होमोजेनिटी की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो पॉलिटिकल होमोजेनिटी का मतलब जो है सो एक तरह से कहा जाए तो <clears throat> काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का यहाँ पे सेम थॉट होगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का सेम थॉट होगा। और मान लीजिए कि कोई आपको डिवीजन, डिवीजन ऑफ थॉट हो रहा है तो रिजाइन करना पड़ेगा। जैसे आपको अंबेडकर ने रिजाइन किया, श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने रिजाइन किया, तो यहाँ पे अगर आपको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सीओएम लिख रहा हूँ मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो गया, तो अगर ये होगा तो दिक्कत होगी, आपको रिजाइन करना पड़ेगा, या आप बोलिए नहीं तो रिजाइन कीजिए। उसके बाद में यहाँ पे आपको डबल मेंबरशिप हो गया, मतलब जो आपको, आ, जो आपका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है यह जो है सो आपको, ये आपको गवर्नमेंट में भी पार्टिसिपेट कर रहा है और साथ में लेजिस्लेटिव का मेंबर भी है या लेजिस्लेचर भी है। तो यहाँ पे जो है सो आपको मेंबरशिप में भी आपको डबल मेंबरशिप हो गया है, इसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। ओके, नाउ हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखते हैं आपका नेक्स्ट पॉइंट जो होगा यहाँ पे leadership of the prime minister. नीचे दिख रहा है आपको, हम्म, चलो, तो यहाँ पे जो है सो पीएम हेड होता है, पीएम जो है यहाँ पे, आपको गवर्नमेंट का हेड कौन है यहाँ पे, तो प्राइम मिनिस्टर ही है, ठीक है। उसके बाद में आपको dissolution of the lower house, लोअर हाउस आपको पाँच साल में आपको डिजॉल्व होगा और जब पाँच साल में डिजॉल्व होगा तो फिर से आपको न्यू गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हो गया। ओके, तो यहाँ पे आपको लोअर हाउस पाँच साल के लिए रहेगा और उसके बाद फिर से हो गया। और लास्ट है सेक्रेसी। यहाँ पे जो है एक तरह से गोपनीयता जरूरी है कि कैबिनेट में क्या बातें चल रही है वो किसी को पता नहीं चलता है जब तक कि पॉइंट ऑफ द मीटिंग का सामने नहीं आ जाता है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि ये जितने भी पॉइंट हैं ये सारे के सारे पॉइंट क्या हैं, यह सारे पॉइंट जो हैं सो आपको features of the parliamentary form of government है कि आपको nominal real executive majority party rule हो गया, collective responsibility, political homogeneity, double membership हो गया, leadership of the prime minister हो गया, लोअर हाउस का जो है सो पाँच साल के बाद में टर्मिनेशन हो जाता है, फिर से नया आता है, और सेक्रेसी मतलब जो भी बातें हो रही है वो सेक्रेट ही रहेगी, उसको जल्दी से ओपन नहीं किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आपको presidential form of government की क्या फीचर्स हैं। Features of presidential form of government. तो अब हम लोग देखने जा रहे हैं कि what is the basic features of the presidential form of the government. Okay, चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। <clears throat> तो जो आपका यहाँ पे presidential form of the government है, अगर हम इसको बात करते हैं तो आपका जो प्रेसिडेंट है हेड ऑफ स्टेट तो है ही, जैसे इंडिया में है, उसके अलावा हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी है। यह सरकार का भी हेड है और देश का भी हेड है, दोनों एक ही आदमी है। तो पावर का एक तरह से कंसंट्रेशन यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर है, सेपरेशन ऑफ पावर। तो ये पावर किसके किसके बीच में, तो लेजिस्लेटिव हो गया और एग्जीक्यूटिव हो गया।
ओके, तो यहाँ पे आपको इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि यह जो है सो आपको पावर का सेपरेशन की तरफ हमें ले जा रहा है, सेपरेशन ऑफ पावर की तरफ ले जा रहा है, लेकिन हम लोग जो है सो पार्लियामेंट्री फॉर्म में जो है सो डिवीजन ऑफ पावर की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। डीपीएसपी में जो है सो सेपरेशन की बात की गई है, जो कि स्टेट को फॉलो अप करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जो आपका इलेक्शन की बात करें प्रेसिडेंट के, तो यहाँ पे इलेक्टोरल कॉलेज द्वारा होता है। और यह जो है सो चार साल के लिए होता है। ओके, इलेक्टोरल कॉलेज द्वारा जो है सो कितने साल के लिए हो रहा है? यह चार साल के लिए हो रहा है। <clears throat> अब यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो जो कैबिनेट मेंबर हैं या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं, तो यहाँ पे जो कैबिनेट है वह आउट लेजिस्लेचर से आउटसाइड में है, क्योंकि हमने देखा था कि हमारे यहाँ जो है सो आपको पार्लियामेंट, ये पूरा पार्लियामेंट हो गया, ठीक है, भारत का। तो यहाँ पे आपको जो है सो यह लोकसभा हो गया और इधर राज्यसभा हो गया, इन दोनों में से मिल करके हमारा कैबिनेट बनता है। लेकिन अगर इसी में अगर हम लोग यहाँ पे यूएसए में इसको कांग्रेस कहा जाता है, और इससे जो है सो प्रेसिडेंट का कोई लेना देना नहीं है। ये जो हमारा कैबिनेट यहाँ से बना है इसी मेंबर से, यह जो है सो प्राइवेट मेंबर रहते हैं बाहर से, जिसको मन करेगा उसको प्रेसिडेंट बनाएगा, ठीक है। तो कैबिनेट मेंबर से आउटसाइड ऑफ द लेजिस्लेचर हो गए। तो यहाँ पे आपको <clears throat> लेस रेस्पॉन्सिबल कैबिनेट मेंबर, क्योंकि बाहर का है वो तो उसको वोटिंग वोटिंग से कोई मेंबर मतलब ही नहीं है, लेकिन जो है सो लेस रेस्पॉन्सिबल कैबिनेट मेंबर होगा, लेकिन यह मोर एजुकेटेड होगा, मोर एजुकेटेड होगा, मोर एजुकेटेड होगा, या जो है सो आपको एलिजिबल भी हो सकता है, क्योंकि आप फ्री हैं ना, किसको बनाना है तो अच्छे आदमी को ही बनाओगे ना। तो यहाँ पे जो है सो यहाँ पे ये बातें कही गई है, दूसरे तरीके से उसी बात को की, कही गई है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे <clears throat> सेपरेशन ऑफ पावर तो हमने बता ही दिया, और यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो जो आपका पार्लियामेंट सिस्टम है ज़्यादा रेस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ ध्यान देता है, और यहाँ पे जो है सो एक तरह से लेस रेस्पॉन्सिबल, तो बात वही हो गई है, ठीक है, लेस रेस्पॉन्सिबल लोअर हाउस हो गया।
तो ये जो है सो आपको हमने आपको बता दिया क्या चीज़ हमने बताया आपको यहाँ पे कि जो है सो आपको, आपको presidential form of government अगर आपका है तो वहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट और हेड ऑफ द गवर्नमेंट एक ही आदमी होगा, और सेपरेशन ऑफ पावर होगा, लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव का लेना देना नहीं होगा। और यहाँ पे election of the president electoral college के लिए चार साल के लिए होगा, और कैबिनेट मेंबर जो है सो आउटसाइड से रहेंगे, लेजिस्लेचर से नहीं रहेंगे, जबकि भारत देश में लोकसभा और राज्यसभा से ही यहाँ पे कैबिनेट मेंबर बनते हैं, लेकिन यूएसए में इससे नहीं बनेगा। और लेस रेस्पॉन्सिबल आपको कैबिनेट मेंबर्स हो गए तो आपको ये, लेकिन ये जो कि लेस रेस्पॉन्सिबल तो है, यहाँ पे आपके पास में म-, दिक्कत ये है कि इसी में से बनाना है आपके पास में, लेकिन यहाँ पे तो पूरे देश में से किसी को बना सकते हैं जिसके पास अच्छा नॉलेज हो। तो यहाँ पे एक तरह से कहा जाए तो एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया जो है सो आ, फिक्स नहीं है, जबकि यहाँ पे आपके अपने यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फिक्स हो जाती है। तो यहाँ पे देखिएगा डिवीजन ऑफ पावर है, क्योंकि ये गवर्नमेंट जो है इसी में से निकल के आई है, और यहाँ पे ये अलग है, यहाँ सेपरेशन है, यहाँ पे डिवीजन के मतलब ही नहीं है, दोनों अलग अलग हैं, इनको मतलब ये अपना अलग काम करते हैं, अपना अलग काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे सेपरेशन ऑफ पावर को ज़्यादा वैल्यू दिया गया है as comparison to the Indian जो है सो या parliamentary form of the government की अगर हम लोग बात करें तो। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखते हैं आपका कि merits of the parliamentary form of the government, फिर डिमेरिट्स की बात करेंगे और फिर जो है सो यहाँ पे वाइंड अप करेंगे। हम्म, merits of parliamentary system, merits of parliamentary system, PR मतलब कि आपको समझ लेना कि यह पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तो आपका जो पार्लियामेंट्री सिस्टम के मेरिट्स की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहला है कि हारमोनी रहता है लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव में, ठीक है। क्यों? क्योंकि यह जो एग्जीक्यूटिव आया है यह कहाँ से आया है, यह लेजिस्लेचर से ही तो बना है, तो एक हारमोनी यहाँ पे देखने को मिलता है, एक, अ, कॉर्डियल रिलेशन यहाँ पे आपको एस्टेब्लिश होते हुए दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद में यह रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है, this is a responsible government. क्यों रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है? क्योंकि आपका जो कैबिनेट है, कैबिनेट कहाँ से बना है? राज्यसभा से और लोकसभा से आके बना है, ठीक है। अगर आप अच्छा काम नहीं कीजिएगा तो आपको हटाया भी जा सकता है, इसलिए जैसे यहाँ पे यह रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट समझ में आता है कि this is a type of responsible government, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो है सो आपको <clears throat> एक तरह से कहा जाए तो स्टॉप डिक्टेटरशिप। इसलिए डिक्टेटरशिप स्टॉप है क्योंकि यहाँ पे जैसे आपको, आ, लोकसभा जो है सो ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है, लोकसभा ज़्यादा पावरफुल है। लेकिन आप यूएसए में क्या है कि यहाँ पे ये प्रेसिडेंट हो गया और यहाँ पे आपको जो है सो लेजिस्लेचर हो गया, लेकिन यह जो है सो इसके और इसके बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है। और आपके यहाँ क्या है, ये पीएम हो गया और यहाँ पे यह लोकसभा हो गया, तो इसके बीच में डायरेक्टली रिलेशन बनता है। अगर मान लीजिए आप अच्छा काम नहीं कीजिएगा तो आपको यहाँ से तार काट दिया जाएगा, आप आउट। तो यहाँ पे ये है जो है सो आपको डिक्टेटरशिप भी नहीं है और एक तरह से रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट हो गया। उसके बाद में आपको रेडी टू अल्टरनेटिव गवर्नमेंट, तो यहाँ पे अल्टरनेटिव गवर्नमेंट जो है सो फेल होता है जैसे ही अपोजिशन पार्टी रेडी रहता है भाई सरकार बनाने के लिए। ओके, तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है कि अपोजिशन जो है सो रेडी है आपको सरकार बनाने के लिए, ठीक है। और एक दूसरा है कि आपको ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन है, ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन है तो मोर कंसीडर डाइवर्सिटी। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ से आपका, यहाँ से सारे लोग चुन करके इस पार्लियामेंट में आ गए हैं। दो पार्ट है, एक लोकसभा है, दूसरा राज्यसभा है। अब यहाँ से आपको जितने, आपको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जितने लोगों को आप शामिल करोगे तो ये पूरे इंडिया से होंगे ना, तो पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। लेकिन प्रेसिडेंशियल फॉर्म में क्या है, इसमें से आ ही नहीं रहे हैं, तो प्रेसिडेंट जिसको चाहेगा उसको बनाएगा। तो यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन का अभाव रहता है, लेकिन अपने यहाँ रिप्रेजेंटेशन का अभाव नहीं है। मतलब हम लोग जो है सो लोगों को, लोगों के भावनाओं को समझते हैं कि बंगाल से इतना सी आपको मिनिस्टर होना चाहिए, यूपी से इतना होना चाहिए, बिहार से इतना होना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो this is the good things. Okay, उसके बाद में हम लोग दूसरा देखेंगे आपका demerits. These all are the merits and now we are seeing that demerits. What is the demerits of the parliamentary form of the government? Okay, <clears throat> demerits.
Demerits of parliamentary form of government. Demerits इसका क्या है parliamentary form of the government का? तो पहला डिमेरिट्स इसमें यह है कि यह जैसे एक तरह से कहा जाए तो अनस्टेबल गवर्नमेंट, हमेशा अनस्टेबिलिटी बनी रहती है, जहाँ बहुमत हटा खेल खत्म। तो अनस्टेबल गवर्नमेंट है, तो अनस्टेबल गवर्नमेंट का दिक्कत क्या होगी कि अनस्टेबल पॉलिसी भी रहेगी, और जब अनस्टेबल पॉलिसी रहेगी तो डेवलपमेंट हैम्पर होगा। Okay, this is the first demerits आपका हो गया कि यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जैसे आपका अनस्टेबल गवर्नमेंट है। दूसरा चीज़ है कि आपको <clears throat> तो पॉलिसी भी नहीं रहेगी, उसके बाद जैसे आपको कैबिनेट जैसा डिक्टेटर बन जाता है, डिक्टेटरशिप ऑफ कैबिनेट, ठीक है, क्योंकि पीएम जो है सो फर्स्ट है और ये हेड ऑफ द कैबिनेट है यही। तो यहाँ पे थोड़ा सा कैबिनेट का डिक्टेटरशिप देखने को मिलता है, क्योंकि जो कैबिनेट चाहेगा वही होगा, ठीक है। उसके बाद में <clears throat> यहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर नहीं है, क्यों? क्योंकि जो है सो एग्जीक्यूटिव जो है वह आपका कहाँ से आ रहा है, लेजिस्लेटिव से ही तो आ रहा है, पार्लियामेंट से ही तो बन रहा है, तो सेपरेशन ऑफ पावर कहाँ से रहा, नहीं रहा। उसके बाद में आपको यहाँ पे <clears throat> कई बार जो रूलर है या मिनिस्टर है इन इन एलिजिबल भी रहता है, लेकिन पार्टी के कारण जो है सो उसको बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे एक ये समस्या रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे डिमेरिट्स इसके ये हैं और हमने मेरिट्स आपके डिस्कस कर लिए हैं। अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा क्यों अडॉप्ट किए हमने, why India adopt the parliamentary form of the government, अगर उसके बारे में बात करें, अगर हम लोग बात करें कि why adopt the parliamentary form of the government, what is the basic reason.
तो भारत देश में पार्लियामेंट्री फॉर्म क्यों अडॉप्ट किया गया भाई, रीज़न क्या है? तो रीज़न यहाँ पे यह है कि हम लोग जैसे इससे पहले से जानते थे, फैमिलियर थे, क्योंकि अंग्रेज भी इसी सिस्टम से भारत देश में रूल कर रहे थे। तो पहला चीज़ तो है कि वी आर फैमिलियर, हम लोग इसको समझ रहे थे कि हम लोग क्या है, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो है सो मोर रेस्पॉन्सिबिलिटी को प्रेफर किए, क्योंकि अगर हम लोग presidential में जाते तो वहाँ दिक्कत क्या थी, वहाँ इतनी अच्छी रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, क्योंकि प्रेसिडेंट तो फ्री था, जिसको मन करता उसको कैबिनेट मिनिस्टर बनाता तो फिर दिक्कत ही हो जाती, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग avoid conflict between legislature executive, क्योंकि आपको यूएसए में ये दोनों अलग अलग हैं तो आपस में लड़ेंगे, इंडिया में इसी में से इसी में से ये बन रहे हैं तो आपस में लड़ने के चांस कम हो जाएगा। तो हम लोगों ने क्या किया कि अवॉइड किया कि हमें जो है सो ज़्यादा से ज़्यादा रेस्पॉन्सिबिलिटी चाहिए और जो है सो लड़ाइयाँ भी नहीं हो, क्योंकि लड़ाई होगी तो फिर दिक्कत होगा, अनस्टेबिलिटी आ जाएगी, ठीक है। और हमारी जो है so in nature of the Indian society, nature of Indian society, क्योंकि इंडियन के सोसाइटी का जो नेचर है ना वह भी डाइवर्स है, तो डाइवर्सिटी में मोर रेस्पॉन्सिबिलिटी की ज़रूरत पड़ता है। अगर डाइवर्सिटी में अगर मोर रेस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी या जो है सो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का रिप्रेजेंटेशन नहीं रहेगा तो ऐसे ही प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि देयर इज़ द फेमिलियर थे हम लोग, दूसरा वाला के हम लोग रेस्पॉन्सिबिलिटी को चूज किए, तीसरा वाला जो कॉन्फ्लिक्ट और चार, ये there is a four reason. अगर आपसे कहीं पूछ जाता है भाई adopt the parliamentary form of the government, then I have the four reason to आपको यहाँ पर डिस्टिंग करना वो बताने के लिए। अब हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि इंडिया और ब्रिटिश मॉडल में क्या अंतर है, ठीक है। What is the basic difference between the India model of the parliamentary form of the government and the British model of the parliamentary form of the government, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा लिख देते हैं, यह जो है सो आपका इंडियन मॉडल हो गया, this is the Indian model हो गया, और दूसरा वाला जो हो गया यह हो गया आपका ब्रिटिश मॉडल हो गया। तो सबसे पहला तो हमारे पास यही है <clears throat> क्या चीज़ कि हम लोग जो है सो आपका रिपब्लिक हैं। रिपब्लिक का मतलब कि हमारे यहाँ प्रेसिडेंट का चुनाव होता है और इनके यहाँ मोनार्की है। पहला चीज़ तो यही है कि इनके यहाँ जैसे आपको हमारे यहाँ रिपब्लिक है, इनके यहाँ मोनार्की है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे यह है कि <clears throat> ब्रिटिश जो है सो इंडिया जो है सो आपको यहाँ पे आ, पार्लियामेंट के वर्क को सुप्रीम कोर्ट रिव्यू कर लेता है जुडिशियल रिव्यू के तहत में, लेकिन यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे जैसे पार्लियामेंट सुप्रीम है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को ज़्यादा वैल्यू, कम वैल्यू है as comparison to India. India में सुप्रीम कोर्ट की ज़्यादा वैल्यू है, ठीक है। दूसरा चीज़ यहाँ पे यह है आपको कि जो प्राइम मिनिस्टर होगा इंडिया में जो है सो पीएम आपका लोअर या अपर हाउस से बन सकता है, लेकिन आपका ब्रिटेन में जो है सो आपका पीएम जो होगा हमेशा लोअर हाउस का होगा। चौथा पॉइंट यहाँ पे यह है कि जो आपका कैबिनेट मेंबर होंगे बिना मेंबरशिप के छः माह रह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ें नहीं है, मेंबरशिप लेना ही पड़ेगा। पांचवा है कि जो कैबिनेट है लेस, एक तरह से कहा जाए तो रेस्पॉन्सिबल टू प्रेसिडेंट, पी हम लिख देते हैं तो यहाँ पे प्रेसिडेंट समझना आप लोग, लेकिन यहाँ पे मोर रेस्पॉन्सिबल है क्योंकि मिनिस्टर जो है सो साइन करता है बिल पे, उसके बाद जाता है आपको महारानी के पास में, क्योंकि महारानी कभी गड़बड़ हो ही नहीं सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे system of the legal responsibility इसको कहा जाता है, सिस्टम ऑफ लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। इंडिया में ये चीज़ें नहीं है। और साथ में आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, चलिए हम आगे यहाँ पे लिख देते हैं। छः नंबर में जो है सो आपको <clears throat> कैबिनेट लेस रेस्पॉन्सिबल हो गया। छः नंबर में जो है हमारे पास में शैडो कैबिनेट कहिए या अल्टरनेटिव गवर्नमेंट, ये जो है सो आपको यहाँ पे है, ठीक है। तो ये जो है सो आपका इस चैप्टर का जितना क्रक्स था हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। धन्यवाद। पसंद आता है तो कमेंट कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपकी इच्छा होगी तो जैसा आप चाहें।